जय श्री महाकाल। दोस्तों, आज हम आपको जो बताएंगे, पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था यक्षिणी sadhana के बारे में, यक्षिणी sadhana कैसे की जाए और उसके करने की विधि जो हमने पहले बताया था। अब आज हम दूसरी यक्षिणी के बारे में बताएंगे जो सुंदरी यक्षिणी है। आज सुंदरी यक्षिणी की sadhana के बारे में बताएंगे, आपको करना कैसे है और इनको सिद्धि कैसे की जाती है। तो दोस्तों, हम आपको बताना चाहेंगे, यह यक्षिणी रात्रि के दूसरे पहर में सिद्ध की जाती है। इसे शमशान भूमि में अस्थियों पर बैठकर सिद्ध करके और मुर्दे की चिता पर पके चावल इसको बलिदान में दें। इसका जो भोजन है उसको चिता के जो है वहाँ पकाना है। जब यह प्रसन्न होती है तब अपने बलिदान को स्वयं उठा ले जाती है और आपको और उसको जब आप जब यह sadhana करेंगे तो वह जब आप चावल देंगे, पका हुआ जो चावल देंगे, वह स्वयं आती है और लेके चली जाती है और उसको खा जाती है वह। तो समझ लीजिए आपका sadhana तब पूर्ण हो जाता है। यह यक्षिणी बहुत ही जो है शमशान भूमि में sadhana करने वाली यक्षिणी है। हम इस यक्षिणी का मंत्र भी आपको बता देंगे, इसके बारे में आपको बता दिया कि यक्षिणी कैसे क्या करती है। तो हम आपको बता रहे हैं, यह सुंदरी यक्षिणी की जो sadhana है, इस sadhana को आप मंत्र को पाँच हजार बार जाप करें। प्रत्येक मंत्र के साथ घी और कपूर की आहुति देनी है आपको। विशाखा नक्षत्र में रविवार के दिन गाय के गोबर से सिंदूर मिलाकर त्रिभुजाकार चौकी आपको तैयार करना है। त्रिभुजा एक जब चौकी तैयार हो जाए तो बीच में उसमें गड्ढा खोद दें और वहाँ पे सिंदूर के पांच बिंद इस प्रकार लगावें और चारों बिंदु तरफ मध्य में लगा दें, बीच में एक बिंदु लगा के और चार बिंदु चारों ओर लगा दें। उसके बाद आपको मुर्दे की हड्डियों को अग्नि दीपक करें। आपको वहाँ पे मुर्दे की जो हड्डियाँ होती हैं वहाँ पे आपको दीपक जलाना है और उस पे आपको कपूर की जो है आहुति देनी है। इसके पश्चात यक्षिणी प्रकट होती है। आपको यक्षिणी का जो है शमशान भूमि में जब आप sadhana करेंगे तो यक्षिणी जो है आपको दर्शन देगी, साक्षात्कार होगा। यह sadhana जो है प्रत्यक्षीकरण sadhana है। हम आपको मंत्र दे रहे हैं, करने की विधि बता दे रहे हैं, लेकिन आप बिना गुरु के कोई भी कार्य ना करें, यह हमसे आप लोगों से जो है हमारा यह अनुरोध है। तो हम आपको बता देते हैं, यक्षिणी आएगी जब उसका आगमन होता है किस प्रकार होता है, कितना भयानक रहता है। जिस समय यक्षिणी आती है चारों ओर धुएं का अंधकार हो जाता है, चारों तरफ पूरा एकदम आपको धुआं धुआं चारों तरफ नजर आएगा और साधक कुछ भी दिखाई नहीं देता है वहाँ पे, इतना धुआं हो जाता है। अग्नि में जो अग्निकुंड में से आग को लपेट कर साधक की ओर जाती है। जब आप वहाँ पे आग जो प्रज्वलित करते हैं, जो हड्डियों के ढेर में जो आग आप प्रज्वलित करेंगे वो साधक की तरफ वहाँ से अग्निकुंड में से आग की लपेट उठकर और जब साधना करते हैं उधर ही आएगी। उस समय साधक को भयभीत नहीं होना है, ध्यान देना, आपको भयभीत बिल्कुल नहीं होना है। अगर आप भयभीत हो गए, डर गए, तो आपकी साधना तो निष्फल हो ही जाएगी, लेकिन आपकी जान की भी जो है खतरा है। इसलिए साधना करने से पहले गुरु के सानिध्य में ही साधना करें। हम आपको साधना बता रहे हैं और इसका जो मंत्र है ओम ह्रीं क्लीं यक्षिणी सुंदरे नमः, यह जो है मंत्र है। इस मंत्र को जाप करके आपको पाँच हजार बार जाप करें और प्रत्येक मंत्र के बाद कपूर और घी की जो है आहुति आपको देनी है। जब आप ऐसा करेंगे तो यक्षिणी जो है, और यह चीज़ आपको विशाखा नक्षत्र जो है रविवार के दिन, यह चीज़ आप ध्यान देना, विशाखा नक्षत्र होनी चाहिए और दिन रविवार हो, उसी समय यह जो है साधना की जाती है और इसका पूर्ण रूप से प्रत्यक्षीकरण होता है। और हम आपको बता रहे हैं साथ जो हमारे प्रिय साधक हैं, यह जो है हम बहुत ही गुप्त मंत्र है, आप ढूंढते रहेंगे मिलेगा नहीं, क्योंकि यह बहुत पुरानी जो इंद्रजाल से लिया हुआ मंत्र है, जो गुरु लोग सर्वश्रेष्ठ रहते हैं, बहुत पुरानी जो बुकें हैं उनके पास, उनमें से लिया गया यह मंत्र है। इसलिए इसका प्रयोग करें, लेकिन बिना गुरु के सानिध्य में प्रयोग ना करें। यह हम आप लोगों से जो है हमारा यह विशेष तौर पे गुजारिश है। और मंत्र जो है हम डिस्प्ले पे भी दे देंगे, ओम ह्रीं क्लीं यक्षिणी सुंदराय नमः। इस मंत्र को जो है आपको जाप करना है विशाखा नक्षत्र में रविवार के दिन। और हमने आपको सारी विधि बता दी।